हेलो दोस्तों, नमस्कार। अगर आप भी कोई प्रीपेड मोबाइल प्लान रिचार्ज करवाते वक्त ये सोचते हैं कि इस प्लान में 28 दिन की जगह 30 दिन क्यों नहीं मिलते हैं, तो दोस्तों आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी है। आपको जल्द ही 30 दिन की validity वाले प्रीपेड प्लान से अपना मोबाइल रिचार्ज करा सकेंगे। दरअसल में दोस्तों खबर यह है कि telecom regulatory authority of India ने सभी टेलीकॉम ऑपरेटर्स कंपनी को आदेश जारी किया है कि जिसके मुताबिक टेलीकॉम कंपनियों को कम से कम एक ऐसा टैरिफ प्लान ऑफर करना होगा जिसमें तीस दिन की validity मिल, मिलती हो। ट्राई ने कहा है सभी टेलीकॉम कंपनियों को तीस दिन की validity वाला एक प्लान ऑफर वाउच एक प्लान वाउचर, एक स्पेशल टैरिफ वाउचर और एक कॉम्बो वाउचर ऑफर करना चाहिए। इसके साथ ही ट्राई ने यह भी कहा है कि कंपनियों को कम से कम एक ऐसा प्लान वाउचर, एक स्पेशल टैरिफ वाउचर और एक ऐसा कॉम्बो वाउचर ज़रूर ऑफर करना चाहिए जिन्हें हर महीने एक ही तारीख को रिन्यू कराया जा सके। ट्राई के नए बदलाव से यूजर्स को काफ़ी फ़ायदा पहुंचेगा और उन्हें अपनी सहूलियत के हिसाब से सही validity वाला प्लान्स में कम से प्लान्स के ज़्यादा ऑप्शन भी चुनने को मिलेंगे। ट्राई ने कहा है कि उसे यूज़र को इस तरह की शिकायतें मिल रही थी कि उन्हें मंथली प्लान्स के लिए साल में तीन बार रिचार्ज कराना पड़ता है और इससे ठगा हुआ महसूस करते हैं। अब ट्राई के इस आदेश के इस आदेश का टेलीकॉम कंपनियों ने विरोध करना शुरू कर दिया है। यहाँ पर यदि बात करें, वोडाफोन आइडिया का कहना है कि 28 दिन, छप्पन दिन और चौरासी दिन की validity वाले प्लान का किसी भी प्लान में बदलाव करने से बिल साइकिल में काफ़ी गड़बड़ी आ जाएगी। इसके साथ इसके साथ ही कंपनी को कंज्यूमर अवेयरनेस और रिटेल चैनल एजुकेशन के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। दोस्तों अब बात कर लेते हैं यहाँ पर एयरटेल की। तो कंपनी ने कहा है कि ज़्यादातर prepaid user low income group के हैं। कंपनी ने 28 दिन के recharge plan को सही ठहराते हुए कहा है कि लो इनकम ग्रुप के यूजर्स अपने मोबाइल यूज करने की ज़रूरत को हर हफ्ते के हिसाब से तय करते हैं और इससे उन्हें मोबाइल के खर्चे को बेहतर ढंग से मैनेज करने की सुविधा मिलती है। और दोस्तों अब बात करें यदि रिलायंस की तो, तो रिलायंस जियो ने तीस दिन के recharge plan पर सहमत तो जताई है, लेकिन साथ ही यह भी कह दिया है कि हर महीने एक ही तारीख और एक ही अमाउंट के रिचार्ज रिन्यू को ऑफर करना तकनीकी रूप से संभव नहीं है, क्योंकि ऐसा पोस्ट पेड प्लान के लिए होता है।